तो नाशनल हेरल्ड केस में राहूल गांधी से एडी की पूछताच के खिलाफ कॉंग्रिस आज देश भर में राजधवन के बाहर प्रदर्शन कर रही है हैधराबाद में प्रदर्शन के दौरान कॉंग्रिसी कारकरताओं को एक स्कूटी को जलाते देखा गया चंदीगर और बेंगलूरू में भी कॉंग्रिस के कारकरताओं ने विरोध प्रदर्शन किया तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर और तस्वीर आपको हम दिखा रही है नाशनल हेरल्ड केस में राहूल गांधी से एडी की पूछताच के बीच कॉंग्रिस ने आज देश भर में राजभवन के बाहर प्रदर्शन किया है हैदराबाद में प्रदर्शन के दौरान कॉंग्रिसी कारकरताओं ने एक स्कूटी को जला दिया जिसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रही है साथ ही चंदीगर और बेंगलूरू में भी कॉंग्रिस के कारकरताओं ने विरोध प्रदर्शन किया तो एडी तीन दिन की पूछताच राहूल गांधी से कर चुकी है कल दिल्ली में हमने देखा किस तरीके से कॉंग्रिस के कारकरताओं ने अपना गुस्सा जाहिर किया और आक्रोश दिखाया और आज कॉंग्रिस अलग-अलग जगहे पर राजभवन घिराफ कर रही है और ये तस्वीरे जो हम आपको दिखा रहे हैं ये उसी से जुड़ी तस्वीरे हैं हैदराबाद बे प्रदर्शन के दौरान कॉंग्रिसी कारकरताओं ने एक स्कूटी को जलाया कल दिल्ली में हमने देखा था कि किस तरीके से टायर जलाए गए थे और आज ही स्कूटी जलाई गई और चंदीकर और बेंगलूरू से भी जो जानकारी मिल रही है उसके मताबिक यहाँ भी कॉंग्रिस के कारकरताओं विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो कॉंग्रिस के कारकरताओं ने किस तरीके से अलग-अलग जगहों पर प्रदर्शन किया उसकी तस्वीरे आप देख रहे हैं और एक स्कूटी को जला दिया गया कल हमने देखा अलग-अलग जगहों से जो तस्वीरे आई और खास तोर पर दिल्ली में टायर जलाने की तस्वीरे जो आई थी वो भी हमने आपको दिखाई थी और ये तस्वीरे जो आप देख रहे हैं ये हैदराबाद की है तो E.D. ने राहूल गांधी से पूच्टाच की नाशनल हेरल्ड मामले में और उसके बाद ये प्रदर्शन जो कल दिल्ली में हुआ और आज अलग अलग जगहों पर राजभवन के बाहर कॉंग्रिस के कारकरता प्रदर्शन कर रहे हैं और हैदराबाद में प्रदर्शन के दौरान कॉंग्रिस के कारकरताओं ने आगजनी भी की एक स्कूटी को बाइक को जलाया और पुलिस वालों के साथ ये देखिए पुलिस वालों के साथ यहाँ पर जड़ाप हो रही है कॉंग्रिस के कारकरताओं की पुलिस वालों के साथ हातापाई कर रहे है कॉंग्रिस के कारकरताओं ये तस्वीरे देखिए हैधराबाद से ये इस कदर बढ़ जई की हाता पाई तक बात आप पहुंची